आप एल सीजन सेवेंटीन की सबसे खासम खास मुकावला आर सेवी वर्सेश पीबी केस के जो बीच खिली जाएंगी मैच नमर सिक्स उसमें हमारी ग्रेंड लीक के स्ट्रेजी क्या होंगी उसको लेकि हम बारीकी से बात करने वाले हैं मुझे पूरा उमीद है इस वीडियो क को कवर किया है मैच अप्स को कवर किया है उसको जाके एक बाद जोड़ देख लिएगा इस वीडियो के देखिए एक बाद उसमें आपको सहलियत मिलेंगी सारे स्टेट्स मालूम सल जाएगा तब आप जो टीम बनाओगे न वह आपका एनलाइसिस बेसिस का टीम होगा जो जाना इसी वीडियो के कमेंट सेक्षन में वहाँ पर जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक उसके उपर क्लिक करके सभी वैगों टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जोइन कर लेने हैं और मेरे प्यारे दोस्त आप लोग में से बहुत सारे ऐसे अभी भी हैं जिन्होंने अभी तक यूडूब चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या है तो किस बात की देड़ी है क्यों कर दूसरी करना मेरे दोस्त अभी कर लिजी यूडूब चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक के साथ आगे बढ़ तो वैं चिन्हा स्वामी नाम ही काफी है जब भी नाम आए चिन्हा स्वामी का समझ लेना यहां पर छक्के चोंके की बारिस होंगी तो यहां पर आपको बताओं थुड़ा बहुत बीडिव में तो भाइब अफिर जिसकोर नॉर्मली 170 180 रहता है लेकिन आप यह मान के चलन सबसे बड़ी बात है नो यहां पर बने वाले से और नीचे वाले में आप देखोगो ज्यादा का डिफरेंस नहीं है मतलब बने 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 वाले हैं अब देखें यहां पर लोग एक बार क्विक रिविजन कर लेते हैं आपको दिख जाएंगे प्लेसेज विडाटकोली पत जिंतवाजी बात कर लेंगे अलदारी का चारवर कंफर्म है सीलाज का चारवर कंफर्म है उसके अलावा मैं मानता हूं कि यहां पर उन्मीर कर सकते हो जो कि इन्पक्ट फिलागी तोर पे आएंगे ग्रियन के लिया होने कि हम वाला है जो कि Jeanne जो कि मैंने आपको डीटेल्स वाले वीडियो में बताया भी है ग्लेन मैक्सवेल तभी गेंदवाजी अजीक करेंगे यहीं चीजी होती है जील में जो आपको मतफ़ करेंगी शामनी वालेटी में आपको यह फैंड आट करना है कि टॉप अच्छे टॉप पांच में कितने ल लेटी है और नीचे से आजाएंगे नंबर चार पर सेमकरन वह एक लेटी है तो टॉप चार में दो लेटी है तो आप उमीद कर सकते हो मैक्सिमेल से भी एकाद ओवर ध्यान रखेगा वेन्यू डैमंसन काफी छोटा होगा रन बनने वाले हैं तो इस मैक्च में आपके लि लिए टीम मीनी जी अल की टीम जी अल की में बैक किजिए अब यहां पर मैच अपस के उपर भी रहासा ध्यान दे देते हैं मैक्स विल का अगर देखेगा मैच अपस राहुल चाहर के सामने चोवाल खेलें 65 रन के और टू टू टैम्स बरार का खेलें 14 वाल रन के 17 और टू लेकिन आपको बता दू मैं पिछले मैच में कार्टिक का बल्यवाजी देख रहा था कार्टिक नो डॉट बहुत ज़्याज़ा पोटेंशल वाले प्लियर हैं बट शुरू के 10-12 बॉल जो खेलें जना वहां पे कार्टिक बिल्कुल कार्टिक टाप के बल्लेवाज मुझे नजर नहीं आ रहे थे प्लेसिस का इस वहन्यू पर बात करें हिट टू हिट बात करें दोनों लाजबाव है पचास से उपर का एवरेज है और मुझे लगता है कि प्लेसिस यहां पे अच्छा नोग खेल सकते हैं आपड़ो प्लेसिस का देखिएगा रवाडा का 47 बॉल के हैं आपना कोली भी उसके अलावा अगर बात करें रवाडा के सामने स्ट्रेगल कि अपना किंग कोली भी और कार्थ को तो तुट्रगल कर नहीं है उनीस बॉल में इस चोधर रंती लें तो जो दो बोलर ने वोल से विट लेकर दे सकते हैं उनमें पहला नम होगा करन का प्लेइंग प्लेइंग एक तो आपको दिख जाएंगे एजन इंपक्त पिलर आएंगे प्रॉप सिम्राइब उसके बाद आपको दिख जाएंगे यहां पर कौन सैं मकरन ऊपर आएंगे तभी जब धवन ओठोंगे उसके अलाबागा जीटियस लिविंग स्टन में से कोई ए अरसल पठेल यह तीन तो मुझे लगते हैं अल्मोस्त बार आवर करेंगे उसके अलाबा मुझे लग रहा है वेन्यू के कोईडिंग राहूल चाहर का हो शक्त है एक आदवर कर जाए सेम करन का बढ़ जाए तो मैं मिनिमम इस मैच में सेम करन का तीन ओवर देख रहा हूं उसके बाद दो से तीन ओवर में देख रहा हूं राहूल चाहर का और जो सामनी वाली टीव में आर्च से भी उनके सामनी अच्छा स्टेट्स है खरप्रीत बरार साब का तो इनसे भी आप दो से लेकि चार ओवर के बीच में उम्मीद करके चल सकते हो लिवी इस्टन के कम मुझे नजर आ रहे हैं अख वाडन के डस्टियों देखेगा फर्गुषण के सामने सामनी वाले टिम थोड़ी सी स्ट्रेगल की हैं तो क्या फ्रगुषण का मौका मिलेगा यहां पर देखने बात होनगे लेकिन सब्सक्राइब ऍसवार्स साब खोर शीराज यहां बीस अब pourquoi यहां भी है वो हमारी स्मॉल लिग का भी टीम होता है और जो कि हमारा कुछ हद तक नहीं पूर्ण तासे टीम में से एक होता है जहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे प्राब सिम्राम सिंग विकेट कीपर बल्लेवाज में बैटिंग से अपना किंग दिख जाएंगे अब अगर मुझे किसी भी पिलर को छोड़ने का सबसे अत्यधिक मन कर रहा है वह है लिविंस्टन बस इनके साथ दिक्कते क्या है पता है अगर इनको सही से 20-25 बॉल खेलने को मिल गया तो भैसा भी आपको वन साइड़ेड गेम से बार फेक देंगे अर्दस जो है न बॉर्ल को प्लॉट में इनको फेक देनी है मतलब छक्का लगा देनी है उसके अलाबा मैंने यहाँ पे लिए अर्षडीप सिंग को जो मेरी जीयाल टीम नंबर वन है और स्मॉल लिकी टीम है उसमें मैंने क्याप्टन सी का भार सोप है मैक्सवेल को वी सी केमरोन ग्रीन को अब आई हम बात करेंगे अपनी जीयाल टीम नंबर टू थ्री फोर को लेके इसके अलाबा भी आप चाहो तो एनलाइस जो मैंने आपको डीटेल्स वाले वीडियो में दिये उसको फॉलो करते हुए डिप्रेंट डिप्रेंट कॉमिनेशन ट्रै करके चल स वहां पे मीनीमम आपके पैसा का पैसा आजाए उपर जो आए उसमें आप खुश रहो अगर हम बात करेंगे जीयाल टीम नंबर टू को लेके आपके सामनी है टीम हुए है प्रबसे मेंडम सिंग कोली सिकर दबन प्लेसिस वेरेस्टो पतिदार और डेंडर मैक्सवे लिव नमर्ट री को लेकिए यहाँ पे दोनों मैंने अच पटे से कोली है चली तो चान तक नहीं तो साम तक बनना मैंने जो टीम है वो इतने सेफ है कि आपको पैसा का पैसा तो लाही देगा वहाँ पे मैंने विकेट की पीचे प्रबसे मरन को लिया है बैटिंग में किंग कोली सिकर्थवन, फावडू प्लेसिज, बेरेस्टो, रज़त पतिदार, मैक्सवेल, लिविंग्स्टन, करन, सीग्रीन और अर्सदिप सिंग हमारे टीम में होंगे कैप्टन सी की फार मैंने सौप दिया बेरेस्टो को रीजन पता है न स्टेट्स वाले जो वीडियो देखे हो बिडाट को लिया है, दवन को लिया होए और प्लेसिज को लिया हुआ है, जोनी वेस्टो, पतिदार हमारे टीम में होंगे, और रंडर से मैक्सवेल, लिविंग्स्टन, करन, ग्रीन और हमारे टीम में होंगे अर्चदिप सिंग, कैप्टन सी की भार मैंने दिया है यहां पे करन को, वीची मैंने दिया है, पतिदार को, इसके अलावा अगर आप और भी जिया लगाना चाहो, तो वहां पे प्लेसिज को और प्रब सिंग को, इन दोनों को कैप्टन वीची वाला भी जोरी एक वार जरू ट्रय करना, फिलाल हमारी टीम नंबर 4 की कैप्टन वीची को सब्सक्राइब जरूर कर दिजेगा, मिल्टे नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बाई इंजबाय कीजिए, अच्छा का सावीन कीजिए, और समझदारी से इस मैच में, इस्पेसली, ग्रेंड लिग जरूर ट्रय कीजिए, धन्यवाद.